हेल्दी विथ टेस्टी ऐसे तीन तीन नाश्ता शेयर कर रही हूँ जो सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट में बनेगी। सुबह सुबह ऐसा क्या बनाए जो नाश्ता और Tiffin Box दोनों के लिए हो जाए और हस्बैंड बच्चे दोनों ही खुश हो जाए। हेल्दी टेस्टी नमकीन पराठा, मीठी रोटी या बोल सकते हैं कि पैनकेक और मसालेदार सूजी का उपमा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो मीठी रोटी बनाते हैं। उसके लिए हम एक कप आटा लेंगे, आधा कप सूजी लेंगे और चीनी लेंगे स्वाद के अनुसार। सूजी स्किप कर सकते हैं, सिर्फ आटा में भी बनता है। पानी डालकर इसको घोलेंगे और ये मेरी माँ की रेसिपी है और मेरा बचपन का फेवरेट है। हम भाई बहन के लिए मेरी माँ बनाया करती थी सुबह सुबह जब हम लोग कोचिंग जाते थे। तो पानी डालकर मिलाकर ढककर पाँच मिनट के लिए छोड़ेंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि सूजी जो है ना वो पानी एब्जॉर्ब कर ले, मतलब फूल जाए अच्छे से। नमकीन पराठा बनाने के लिए आटा बना लेते हैं। तो आटा के लिए आटा ही लेंगे, गेहूं का आटा जो रेगुलर बनता है। प्याज डालेंगे, एक दो हरी मिर्च डालेंगे। यदि बच्चों को खिलाना है तो हरी मिर्च स्किप कर देते हैं। ढेर सारा धनिया पत्ता डालेंगे क्योंकि धनिया पत्ता का सीज़न है। नींबू डालेंगे, आधा नींबू निचोड़ कर हम इसमें डाल देंगे। स्वाद और सेहत के अनुसार नमक डालेंगे और अजवाइन, थोड़ी सी कलौंजी मतलब मंगरेल भी डाल देंगे, थोड़ी सी हल्दी पाउडर डालेंगे और इसके अलावा और भी आप मसाला ऐड कर सकते हैं आपके अकॉर्डिंग। पानी डालकर जैसे आटा गूंथते हैं नॉर्मल वैसे ही गूँथ लेना है, कुछ नहीं करना इसमें, कुछ मिक्स नहीं करना है, जैसा कि अभी आप देख सकते हैं। इसलिए इसे हम हेल्दी भी बोलते हैं क्योंकि कुछ एक्स्ट्रा हम मिक्स नहीं करते हैं और टेस्टी भी बनता है। बच्चे दो की जगह चार खा जाएंगे, बड़े का भी वही हाल है सेम। तो इसे आटा बनाकर गूँथ कर रख देते हैं। अब हम चलते हैं मीठी रोटी बना लेते हैं, फिर हम उसी तवा पे नमकीन पराठा भी बना लेंगे। तवा जब गर्म हो जाएगा ना तो उस पर हम डालेंगे एक चम्मच रिफाइंड तेल। इसके जगह हम घी ऐड करेंगे, लेकिन घी के जगह मैं रिफाइंड तेल डाल रही हूँ क्योंकि ये जो नाश्ता है इसे मैं अपने बेटे के लंच बॉक्स में देने वाली हूँ, तो उसके लिए ठीक रहता है, दो ही तो बनाना है। घर के खाने के लिए मैं घी डाल दूँगी। तो इस तरह से हम थोड़ा सा बैटर डालकर फैला देंगे, हमारा जो मीठी रोटी का बैटर है, और फैलाकर इसको मीडियम फ्लेम पर दो तीन मिनट तक छोड़ देंगे। ऐसे ही कुछ उलट पलट नहीं करना है। धीरे धीरे साइड से हम इसको खोलना शुरू करेंगे। नीचे चेक करेंगे कि पकड़ा तो नहीं है ना अचानक से, तो हमारे पास जो चम्मच है ना उसी से उलट पलट कर हल्का हल्का देख लेंगे, चेक कर लेंगे। दो तीन बार उलट पलट करके सेक लेंगे और ये हमारा गर्मा गर्म बहुत ही टेस्टी सा मीठी रोटी पैनकेक बन के तैयार है। अब सेम प्रोसेस से बाकी सारा भी बना लेंगे। और अब और अब हम चलते हैं हमारा मसालेदार उपमा बनाने। ज़िंदगी में पहली बार टेस्ट किया और फिर डिसाइड किया कि अब मैं इसे हर रोज़ बनाऊंगी। सिर्फ पाँच मिनट लगती है इसको बनने में। प्याज और हरी मिर्च को काट कर तेल में डाल देंगे, भून लेंगे और टमाटर डाल देंगे। टमाटर को भी एक दो मिनट तक भूनना है और फिर हमें डालना है थोड़ी सी चिली फ्लेक्स या फिर रेड चिली पाउडर। नमक स्वाद के अनुसार नहीं नहीं, स्वाद के अनुसार नहीं, बहुत ही कम डालना है क्योंकि नमक हम बाद में एक मसाले के साथ ऐड करेंगे। अब इसको भूनना है तब तक जब तक कि टमाटर हल्का सा कुक ना हो जाए। सिर्फ और सिर्फ पाँच रुपए के मसाला डालेंगे, मैगी मसाला। और जैसा कि हमने कहा था ना कि नमक बाद में डालेंगे, मतलब यही था कि मैगी मसाला में नमक होता है। मसाला डालकर पानी डाल देंगे, पानी डालकर उबाल आ जाए तो सूजी डाल देंगे एक कप। एक कप सूजी डालकर लगातार इसे हाथों से घुमाते हुए चलाएंगे, जिससे कि लम्स नहीं रहना चाहिए। लम्स रह भी जाए तो वो टूट जाए, अलग थलग हो जाए और हमारा बढ़िया सा मस्त टेस्टी बन के तैयार है। हेल्दी और टेस्टी सूजी का नाश्ता उर्फ मसालेदार उपमा। तो कमेंट और Like करना ना भूलें।
रुकिए ज़रा, अभी पराठा बाकी है।
मेरे किचन में ना स्पेस बहुत कम है, मतलब स्पेस तो है लेकिन मैं सामान से भर के रखी हूँ और स्पेशली चूल्हे के पास तो और भी स्पेस कम है। तो मैं कोशिश कर रही हूँ कि यहीं पे मैं पराठा को बेल लूँ। तो थोड़ी सी जगह है कि रोटी मैं बेल सकती हूँ यहाँ पे। तो इसको हम सिंपली जैसे बनाते हैं रोटी वैसे ही बनाएंगे, कोई ये नहीं है। और ट्रायंगल शेप में पहला वाला पराठा बनाएंगे, स्वाद वही रहेगा, बस शेप अलग अलग दे देंगे तो बच्चों को थोड़ा खाने में और भी मज़ा आ जाता है। जैसे नॉर्मली पराठा बनाते हैं ना वैसे ही बना लेंगे, लेकिन ना एक चीज़ में अलग होगा क्योंकि नॉर्मल पराठा में क्या होता है ना, सिर्फ आटे वाली वो फूल जाता है एकदम बॉल की तरह, लेकिन ये नहीं फूलेगा, इस वजह से स्वाद बहुत ही और अच्छे आएंगे और इसका जो टेस्ट है ना वो कुछ अलग लगेगा और कुरकुरी भी बनेगी। लेकिन कुरकुरी तभी लगेगी जब ये गर्म रहेगा। Tiffin Box में चार घंटा बाद बच्चे खाते हैं तो तब तक ये नरम हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा। तो अब ये पराठा बन चुका है और बाकी सारा पराठा भी सेम प्रोसेस है, अलग-अलग शेप में बना लेंगे। जैसे गोल गोल रोटियां बनाते हैं वैसे भी इस पराठे को बना सकते हैं। अब मेरे बेटे को स्कूल जाने से पहले भी इसी में से नाश्ता करनी है। तो।